Hello students, welcome back to organise knowledge channel. और आज की जो वीडियो है उसमें डिस्कस करेंगे worksheet number 11 for class eighth, विषय हिंदी है। और ये worksheet आपके लिए ट्वेंटी फिफ्थ अगस्त 2021 के लिए शेड्यूल की गई है। सो, आज की जो वीडियो है उसमें हम अपनी जो पाठ्य पुस्तक है वसंत, उसका जो पाठ है बच्चों लाख की चूड़ियाँ, जिसके लेखक कामता नाथ जी हैं, उसका अंतिम भाग पढ़ेंगे। और कहानी को आप एक बार में ही अपनी पुस्तक से पूरी भी पढ़ सकते हैं। सो worksheet शुरू करने से पहले बेटा प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए। तो देखिए, उसके बाद हमने देखा था कि जो लेखक है वो जो बदलू काका है उसके पास मिलने के लिए गया हुआ है। आगे देखते हैं। नहीं काका, आम तो इस साल बहुत खाए हैं। तो बदलू जो है वो कहता है कि मुझे माफ़ कर दो, मैं तुम्हें आम खिलाना भूल गया। तो लेखक क्या कहता है कि नहीं काका, आम तो इस साल बहुत खाए हैं। वाह वाह, बिना आम खिलाए कैसे जाने दूंगा तुमको। मैं चुप हो गया। मुझे वे दिन याद हो आए जब वह मेरे लिए मलाई बचाकर रखता था। ठीक है, गाय तो अच्छी है ना काका, मैंने पूछा। तो बदलू के पास जो है गायें होती थी, तो लेखक ने पूछा कि गाय तो अच्छी है ना काका। गाय कहाँ है लल्ला, दो साल हुए बेच दी, कहाँ से खिलाता। यानी आर्थिक तंगी के कारण जो है उसको गायें बेचनी पड़ी। इतने में रज्जो उसकी बेटी अंदर से एक डलिया में ढेर सारे आम ले आई। डलिया जैसे टोकरी होती है ना, उसको डलिया बोलते हैं। तो बहुत सारे जो है वो क्या ले आई, आम ले आई। यह तो बहुत है काका, इतने कहाँ खा पाऊंगा, मैंने कहा। वाह वाह, वह हंस पड़ा। शहरी ठहरे ना, मैं तुम्हारी उम्र का था तो इससे चौगुने आम एक बखत में खा जाता था। बखत क्या होता है बच्चों? बखत का मतलब होता है समय। ठीक है, कि एक समय में ही मैं इससे चौगुने आम खा जाता था, ऐसा बदलू कहता है। आप लोगों की बात और है, मैंने उत्तर दिया। अच्छा बेटी, लला को चार पांच आम छांट कर दो, सिंदूरू सिंदूरी वाले देना। तो सिंदूरी वाले यानी ये आम की जो है क्या होती हैं, अलग अलग वैरायटी होती हैं, सिंदूरी, लंगड़ा, चौसा। तो जो है वो कौन से आम की बात कर रहे हैं, सिंदूरी वाले आम की बात कर रहे हैं। तो वो कह रहे हैं कि सिंदूरी वाले देना। देखो लला कैसे हैं, इसी साल यह पेड़ तैयार हुआ है। रज्जो ने चार पांच आम अंजलि में लेकर मेरी ओर बढ़ा दिए। अंजलि यानी जैसे हाथ पे रखकर ऐसे पकड़ के उनको और जो है उनकी तरफ बढ़ा दिए। आम लेने के लिए मैंने हाथ बढ़ाया तो मेरी निगाह एक क्षण के लिए उसके हाथों पर ठिठक गई, यानी उसके हाथ जो है उनके हाथों को मैं देखने लगा। गोरी गोरी कलाइयों पर लाख की चूड़ियाँ बहुत ही फब रही थी, कि जो है उसके हाथों पर लाख की चूड़ियाँ जो पहनी हुई थी वो बहुत सुंदर लग रही थी, फब रही थी यानी बहुत सुंदर लग रही थी। बदलू ने मेरी दृष्टि देख ली और बोल पड़ा, यह आखिरी जोड़ा बनाया था जमींदार साहब की बेटी के विवाह पर। दस आने पैसे मुझको दे रहे थे, मैंने जोड़ा नहीं दिया।
तो बदलू क्या कहते हैं कि ये आखिरी जोड़ा था जो किसकी शादी के लिए बनाया था? जमींदार साहब की बेटी के विवाह के लिए बनाया था। ठीक है, दस आने पैसे दे रहे थे तो उन्होंने जो है उसको नहीं दिया। कहा, शहर से ले आओ। मैंने आम ले लिए और खाकर थोड़ी देर पश्चात चला आया। मुझे प्रसन्नता हुई कि बदलू ने हार कर भी हार नहीं मानी थी। उसका व्यक्तित्व कांच की चूड़ियों जैसा न था कि आसानी से टूट जाए। इसका क्या मतलब है कि बदलू ने हार कर भी हार नहीं मानी, क्योंकि बच्चों उस समय जो है कांच का प्रचलन बहुत ज़्यादा हो चुका था, तो बदलू चाहता तो कांच की चूड़ियों का व्यापार भी कर सकता था, लेकिन बदलू ने अपना जो पैतृक धंधा था उससे कोई समझौता नहीं किया। वो लाख की चूड़ियों को ही पसंद करता था, कांच की चूड़ियों को वो पसंद नहीं करता था। इसलिए उसने जब पसंद नहीं करता था तो केवल एक पैसा कमाने के लिए कांच की चूड़ियों का व्यापार उसने नहीं किया। और इसीलिए यहाँ पर कहा गया है कि बदलू ने हार कर भी हार नहीं मानी थी और उसका व्यक्तित्व जो है वो कांच की चूड़ियों के जैसा नहीं था, यानी वो अपनी बात पर बिल्कुल अडिग था और उसने जो है अपनी आय का साधन खत्म होने के बाद भी कांच की चूड़ियों का व्यापार नहीं किया। ठीक है, और जो है इस तरह कांच की चूड़ियों के कारण उसका जो धंधा था वो बंद हो गया। अब देखिए यहाँ पे बहुत ही आसान से बच्चों प्रश्न दिए गए हैं। आशा है कहानी के इस भाग को पढ़कर आपको मज़ा आया होगा। आइए इस भाग पर आधारित कुछ वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के उत्तर खोजने की कोशिश करते हैं। पहला प्रश्न क्या है, लेखक के बचपन में बदलू लेखक के लिए क्या बचा कर रखता था? तो लेखक के, के बचपन में बदलू जो है उसके लिए क्या बचा कर रखता था? आम, दूध, लाख की चूड़ियाँ या मलाई? तो क्या बचा कर रखता था उसके लिए? वो मलाई बचा कर रखता था। घ जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, फर्स्ट इसका घ हो जाएगा। सेकंड है, बदलू ने लेखक को खाने के लिए क्या दिया था? आम दिए, सेब, चॉकलेट, मिठाई। तो बदलू ने लेखक को खाने के लिए क्या दिया? बदलू ने लेखक को खाने के लिए आम दिए। तो क जो है इसका आंसर हो जाएगा। आम लेकर आई थी ना रज्जू उसके लिए। नेक्स्ट देखिए, प्रश्न तीन है, बदलू ने लाख की चूड़ियों का अंतिम जोड़ा किसके लिए बनाया था? क ऑप्शन लेखक की बहन के लिए, ख जमींदार की बेटी के लिए, ग रज्जो के लिए और घ है अपनी पत्नी के लिए। तो बदलू ने लाख की चूड़ियों का अंतिम जोड़ा जमींदार की बेटी के लिए बनाया था। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। तो फोर्थ और फिफ्थ क्वेश्चन जो है वो हम करेंगे। सो फोर्थ क्वेश्चन है, बदलू को गायें क्यों बेचनी पड़ी? तो बदलू आर्थिक तंगी से गुजर रहा था जिसके कारण उसे गायें बेचनी पड़ी। तो बेटा आर्थिक तंगी होती है जब घर में पैसे की कमी होती है तो उसको हम आर्थिक तंगी कहते हैं। तो बदलू भी बहुत गरीब था, वो आर्थिक तंगी से गुजर रहा था, गाय को चारा खिलाने के लिए उसके पास पैसे नहीं थे, इसीलिए उसको गाय जो है वो बेचनी पड़ी। ठीक है, और साथ ही उसको पैसों की भी ज़रूरत थी। नेक्स्ट देखिए नंबर पाँच, लेखक ने बदलू के लिए ऐसा क्यों कहा कि उसका व्यक्तित्व कांच की चूड़ियों जैसा ना था? तो उसका व्यक्तित्व कांच की चूड़ियों जैसा न था कि आसानी से टूट जाए, क्योंकि कांच की चूड़ियों का प्रचलन होने से भले उसने लाख की चूड़ियों का काम करना, काम बंद कर दिया, लेकिन कांच की चूड़ियाँ बेचने का काम शुरू नहीं किया। इसलिए कहा गया है कि उसका व्यक्तित्व कांच की चूड़ियों जैसा नहीं था। नेक्स्ट देखिए, अब बच्चों आपको यहाँ पे एक गतिविधि दी गई है। गतिविधि किस बारे में है? निश्चित रूप से आपको भी आम बहुत पसंद हो गई। तो सभी बच्चों को आम बहुत पसंद होते हैं। हालांकि अब आमों का मौसम जो है वो जा रहा है। आपने भी कई प्रकार के आम खाए होंगे, जैसे कि लंगड़ा, दशहरी, देसी, सफ़ेदा, चौसा आदि। तो इन सभी आमों के नाम जो है आपने घर में कभी ना कभी ज़रूर सुने होंगे। अगर नहीं सुने हैं तो आप अपने जो मम्मी पापा हैं उनको इनके बारे में ज़रूर पता होगा, तो उनसे डिस्कस ज़रूर करना कि लंगड़ा आम कौन सा होता है, दशहरी कौन सा है, देसी कौन सा है, सफ़ेदा कौन सा है और चौसा जो है वो कौन से आम की वैरायटी है। ये सभी क्या हैं? ये सभी अलग-अलग जो आम हैं उनकी वैरायटी हैं। आमों के विभिन्न प्रकार की किस्मों के चित्र एकत्रित कीजिए और उन पर एक अनुच्छेद भी लिखिए। तो आपको ये एक्टिविटी खुद से करनी है बेटा। इसमें जो ये आम दिए गए हैं, लंगड़ा, दशहरी, इन सब का जो चित्र है वो आप एकत्रित कीजिएगा, ठीक है। और फिर उनके बारे में एक एक दो दो पॉइंट भी लिखिएगा कि लंगड़ा आम की क्या जो है क्वालिटी है, दशहरी कैसा होता है, देसी कैसा होता है। तो ये गतिविधि आप खुद से कर सकते हैं क्योंकि ये एक फ़न एक्टिविटी है जिसमें आपको कुछ इन्फॉर्मेशन एकत्रित करके अपनी कॉपी में लगानी है, ठीक। तो ये थी बच्चों आपकी आज की worksheet. आई होप सभी बच्चों को worksheet क्लियर है। कोई भी डाउट है तो आप पूछ सकते हो। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट worksheet के साथ। Take care.